आने वाले दिनों में आप देखेंगे बीजेपी का ट्रेंड जो था जोधा से वो ये था कि लोगों को तोड़ो और गॉर्मेंट बनाओ जो राउल गांदी जी कनिया कुमारी से कश्मीर तक यात्रा लेके निकले वो ये था कि भारत जुड़े बेरोजगारों को रोजगार मिले महगाई खतम हो जाए कही न कहीं उसी का असर दिखता है जिस तरीके से बीजेपी ने नरिंदर मोधी जी ने कैलरा स्टोरी भी इसी एलेक्शन में लाई बजरंग बली का मसला भी इसी एलेक्शन में उठाया लोगों ने फिर भी नहीं माना लोगों ने वान साइड वोट डाला और कांग्रेस की यहां पे सरकार बनी अब मुझे लगता है कि ट्रेंड चेंज हो चुका है लोगों को समझ आ चुका है कि यह जो पॉलराइजेशन है इससे हमारा कुछ अच्छा बनने वाला नहीं है बीजेपी आपको खुश नहीं दिये मजभवाली सियासत को लोगों ने रिजेक्ट किया है बगवान सबका है बजरंग बली कांग्रेस का भी था जेडियस का भी था बीजेपी की था आपका भी और हमारा भी है बगवान कभी बुरा नी चाहेगा बगवान बजरंग बली ने भी कांग्रेस का ही साथ दिया और आज हम मजार्टी से वहां जीते आने वाले दिनों में जो जमू कश्मीर में ये एलेक्शन से भाग रहे हैं नौ साल से अगर ये यहां भी एलेक्शन कराएंगे यहां पे भी इनकी पूरी हालत होने वाली है जिस तरीकी से इन्होंने लोगों को सताया स्टेट चीनी स्टेट के दो हिसे के लोगों को जेलों में डाला बिजली बिलें बढ़ाई प्रापर्टी टेक्स बढ़ाया बेरोजगारी बढ़ाई रोजगार में सिकंडल किये मुझे नहीं जीत हुई बारी अक्सरियत से इसको कैसे लेखे हैं देखो ये जीत सचाई की जीत है ये जीत बेरोजगार नौजवानों की जीत है ये जीत करला करनाटका के छोटे छोटे मजदूर गरीब लोगों की जीत है और हमारे कारीकरताओं की जीत है जिन्होंने मेहनत की बीजेपी पांच साल किसी भी राज में कोई काम नी करते हैं आपने देखा मरकज में भी उन्होंने कुछ नहीं किया जो उन्होंने वादे किये थे हम दो दो करोड नोक्रियां देंगे नहीं दिये हम बेरोजगारी को खतम करेंगे नहीं किया हम मेंगाई को खतम करेंगे नहीं किया उल झाल झाल झाल